कि यह थे हैं कि अब है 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 थे फिरेंट्स ही वीडियो क्लास 11 स्टुइंट्स के लिए है वोले इट इसीने से लिए स्कूल के इसा कि हम प्पिशली वीडियो में आप लोगों को चैप्टर को एच्पिंट कर चुके थे दा पोट्रेट अफ है उससे बेज़ कुछ हम लोग आज उसके वार में लिस्केस करने वाले हैं आप लोगों को इन questions के answer निकालने होंगे और अपनी copy में लिखने भी होंगे और इसके अलावा आपकी बुक में जो question answers दिये हुए उसको भी आपको complete करके याद करने होंगे देखते हैं पहला हमारा question है why does the narrator call his mother a winter landscape क्यों जो narrator होता है अपनी दादी मा को ये winter landscape के नाम से बुलाता है second question है how did Khushwan Singh portray his grandfather in the lesson किस प्रकार Khushwan Singh अपने दादाजी के वारे में इस lesson में explain करते हैं चित्रन करते हैं थर्ड कोशन है which is stories of grand mother did the author treats as fables of the prophets why कौन से stories जो है दादी मा की जिसके वारे में author को बताया गया था और author उसको fables of the prophet मतलब पैगंबर की परकलपनाय पैगंबर की कानिया मानता था और क्यों मानता था चोधा कोशन है the author and his grandmother were good friends in his village supportive answer with suitable examples from the text जो ऑथर है अपनी दादी मा को एक अच्छा मित्र मनता था अपने गाउं में support your answer with suitable example from the text आपने पूरा चेप्टर पढ़ा इसके हिसाब से आपको क्यों लगता है जो author और उसकी दादी मा जो होती है उनकी जो friendship होती है वो बहुत अच्छी होती है village में जब्बू रहते हैं और जोरा next question है describe the happiest half hour of the days for grandmother जो आदा घंटा सबसे ज़्यादा खुशीगा हुआ करता था दादी मा के लिए वो कौन सा आदा घंटा था उसके बारे मा को describe करना है we protested but she ignored our protest who protested and why what was the result हमने protest किया हमने विरूत किया लेकिन उन्होंने उसका कोई भी response नहीं किया our protest हमारी protest का कोई response नहीं किया who protested किसने वो protest किया क्यों किया what was the result और उसका क्या result आया next question देखते हैं पच्छों how did the sparrows react at the death of the author's grandmother किस प्रकार से जी sparrows थी उन्होंने react किया दादी मा की मिरत्तियों के उपर कैसे उन्होंने अपना शोग जो था वो प्रकट किया next question देखते हैं mention instances from the lesson to prove that grandmother was considered towards animal mention instances कुछ examples को mention करिए इस lesson में से और वो जो प्रूब करें कि दादी मा बहुत considered थी दादी मा बहुत caring थी किनके प्रती animals के प्रती बुच्छा caring थी उन सारे examples को mention करना हुगा next दिखते हैं why was it hard for the author to believe that his grandmother had once been young and pretty क्यों मुश्किल था author के लिए ये विश्वास करना कि उसकी दादी मा थी वो कभी किसी जमाने में बहुत युवा और बहुत सुन्दर भी हुआ करती थी क्यों उसके लिए बहुत मुश्किल वाली वाकती है सोचना ये विश्वास करना next दिखते हैं why did grandmother always accompany the author to school in village क्यों दादी मा हमेशा साथ जाया करती थी author के जब वो गाव में school छोड़ने के लिए जाया करती थी उसको तो हमेशा उसके साथ में क्यों जाया करती थी next दिखते हैं why did grandmother disapprove of the things they taught at the English school क्यों दादी मा डिसप्रूब रागरती थी अर्था अच्छा निमाना गरती थी जो भी चीज़ें जो की पढ़ाई जाती थी English school में उस narrator को उन सारी चीज़ों को दादी मा क्यों उन सारी चीज़ों को डिसप्रूब करती थी next दिखते हैं how did the move to the city group to be the turning point in the grandmother grandson relationship कैसे जो movement थी जो जाना था दादी मा का और उसके grandson का उनकी relationship के अंदर किस प्रकार वो जो movement थी गाओं से share जाने की वो क्या प्रभाब डालती है कैसे प्रभाब डालती है यह आपको explain करना होगा next दिखते हैं what change did Khushwan Singh's return from abroad bring in grandmother's routine क्या बदलाव Khushwan Singh जब लोटके आया था जो author था जो लोटके आया था abroad से अपनी higher education प्राप्त करने के वाद में उनके आने के वाद में दादी मा के और उसके बीच में क्या परवर्तन आया और दादी मा का जो रुटीन था वो किस प्रकार बदला था उसके बारे में आपको बताना होगा आपको कुछ incidents बताने हैं लिखने हैं इस lesson के इंदर जो बताए गए हैं जो दिखाते हैं कि दादी मा बहुत ज़्यादा शौकीन थी बहुत महबत करती थी अपने grandson से चले गाईस अब मैं आपके इसके long questions होंगे वो next वीडियो में explain करूंगा है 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 वीडियो क्लास 11 स्टुएंट्स के लिए हैं हो लेगा इसीने सेंटी स्कूल के इसके हम पिसली वीडियो में आप लोगों को चैप्टर को स्पिंट कर चुके थे दा पोट्रेट ऑफ लेडी उससे बेज़ कुछ कोशन से हम लोग आज उसके वार में लिसक्स करने वाले हैं आप लोगों को इन के आंसर निकालने होंगे और अपनी कोपी में लिखने भी होंगे और इसके अलावा आपकी बुक में जो कोशन आंसर दिये हुए उसको भी आपको कंप्रीट करके याद करने होंगे तो देखते हैं पहला हमारा कोशन है वाइडर्स नेरेटर कॉल इस मदर आफ विंटर ले दादा जी के वारे में इस लेशन में एकस्प्लिन करते हैं चित्रन करते हैं थर्ड कोशन जो के वारे में ऑथर को बताया गया था और ओथर उसको फेबल अप्रोफेट मतलब पैगमबर की परकलपना ये पैगमबर की कानिया मानता था और क्यों मानता था चोदा कोशन है The author and his grandmother were good friends in his village Support your answer with suitable examples from the text जो author है अपनी दादी मा को एक अच्छा मित्र मानता था अपनी गाउं में Support your answer with suitable example from the text आपने पूरा चेप्टर पढ़ा इसके हिसाब से आपको क्यों लगता है जो author और उसकी दादी मा जो होती है उनकी जो friendship होती है वो बहुत अच्छी होती है village में जबूर रहते हैं और जोरा Next question है Describe the happiest half hour of the days for grandmother जो आदा घंटा सबसे ज़्यादा खुशीगा हुआ करता था दादी मा के लिए वो कौन सा आदा घंटा था उसके बारे मा को describe करना है We protested but she ignored our protest Who protested and why What was the result हमने protest किया हमने विरूत किया लेकिन उन्होंने उसका कोई भी response नहीं किया Our protest हमारे protest का कोई response नहीं किया Who protested, किसने वो protest किया क्यों किया What was the result और उसका क्या result आया Next question देखते हैं अच्छों How did the sparrows react at the death of the author's grandmother किस प्रकार से जिस sparrows थी उन्होंने रियक्ट किया दादी मा की मिरत्तिव के उपर कैसे उन्होंने अपना शोक जो था वो प्रकट किया Next question देखते हैं Mention instances from the lesson to prove that grandmother was considered towards animal Mention instances कुछ examples को mention करिए इस lesson में से और वो जो प्रूब करें कि दादी मा बहुत considerate थी दादी मा बहुत caring थी किनके प्रती animals के प्रती बचला caring थी उन सारे examples को आपको mention करना होगा Next देखते हैं Why was it hard for the author to believe that his grandmother had once been young and pretty क्यों? मुश्किल था author के लिए ये विश्वास करना कि उसकी दादी मा थी वो कभी किसी जमाने में बहुत युवा और बहुत सुंदर भी हुआ करती थी क्यों उसके लिए बहुत मुश्किल वाली वाती है? सोचना ये विश्वास करना Next देखते हैं Why did grandmother always accompany the author to school in village? क्यों? दादी मा हमेशा साथ जाया करती थी author के जब वो गाव में school छोड़ने के लिए जाया करती थी उसको तो हमेशा उसके साथ में क्यों जाया करती थी? Next देखते हैं Why did grandmother disapprove of the things they taught at the English school? क्यों? दादी मा disapprove रा करती थी अर्था अच्छा निमाना करती थी जो भी चीज़ें जो की पढ़ाई जाती थी रिखते हैं How did the move to the city group to be the turning point in the grandmother-grandson relationship कैसे जो movement थी जो जाना था दादी मा का और उसके grandson का उनकी relationship के अंदर किस प्रकार वो जो movement थी गावं से share जाने की वो क्या प्रभाब डालती है कैसे प्रभाब डालती है यह आपको explain करना होगा Next दिकने What change did Khushwan Singh's return from abroad bring in grandmother's routine क्या बदलाव Khushwan Singh जब लोट के आया था जो author था जो लोट के आया था abroad से अपनी high resolution प्रावत करने के वाद में उनके आने के वाद में दादी मा के और उसके बीच में क्या परवर्तन आया और दादी मा का जो रूटीन था किस प्राकार बदला था उसके बारे में आपको बताना होगा Next दिकने आपको कुछ इंसिजेंट्स बताने हैं लिखने हैं इस लेसन के इंदर जो बताए गए हैं जो दिखाते हैं कि दादी मा बहुत ज्यादा शौकीन थी बहुत महबत करती थी अपने ग्रांट संसे अब मैं आपके उसके लोंग कोशन सोंगे वो नेक्ट वीडियो में एक्स् झाल